Hey guys, the divine tales को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करें और लेटेस्ट वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
अंग्रेजी में एक मुहावरा तो सबने सुना होगा, holy cow, जिसका हिंदी में अनुवाद है पवित्र गाय। गाय हिंदुओं के लिए एक पवित्र पशु है। भारत के लगभग हर शहर, हर गांव, हर कस्बे में गाय खुलेआम घूमती जरूर दिख जाएगी। पर ऐसा क्या है जो किसी और जानवर के लिए इतनी श्रद्धा, इतना प्रेम, इतना आदर नहीं? यह वीडियो देखकर हमारे व्यूअर्स समझ पाएंगे कि क्यों भारत देश में गाय को पवित्र माना जाता है और क्यों मां का दर्जा दिया जाता है। पर यह सब जानने से पहले हम स्वदेशी गाय की विशेषताओं को देखते हैं और यह जानते हैं कि यह अन्य गाय से कैसे अलग है। देसी गाय की पहचान इसकी पीठ पर उभरे हुए कुबड़ से होती है, जो अन्य नस्ल में नहीं होता। इनके कान भी अन्य गाय के मुकाबले लंबे होते हैं। देसी गाय ही एकमात्र दैवीय जीव है जिसकी सूर्यकेतु नाड़ी उसकी रीढ़ से गुजरती है। ऐसा माना जाता है कि नाड़ी सूरज से औषधीय सार को आकर्षित करती है। जब सूर्यकेतु नाड़ी सौर किरणों के साथ संपर्क में आती है, गाय के रक्त में सोने से लवण का प्रवाह होता है। इसीलिए देसी गाय का दूध, मक्खन और घी सोने का रंग ग्रहण करता है। वैदिक गाय का गोबर पतली झिल्ली से ढके होने से हमेशा एक सुखदायक गंध छोड़ता है। गैर देसी गाय के गोबर की गंध बहुत ही बदबूदार होती है। अन्य गाय का गोबर तरल होता है क्योंकि उनके गोबर में ठोस रखने के लिए झिल्ली नहीं होती। देसी गाय का दूध अधिकांश ए टू ग्रेड का होता है। इस दूध को अल्फा टू कैसीन प्रोटीन की मात्रा में समृद्ध पौष्टिक माना जाता है, जो स्वस्थ जीवन जीने के लिए उपयोगी है। गैर देसी गाय के दूध में ए टू जेनेटिक तत्व बहुत कम पाया जाता है। सिर्फ दूध ही नहीं जिसके कारण गाय की समृद्धि है, गाय से प्राप्त और भी कई उत्पाद हैं, जैसे घी, गौमूत्र, गोबर और चमड़ा। प्रत्येक उत्पाद सभी प्राणियों और पर्यावरण को लाभ प्रदान करते हैं। पंचगव्य शब्द का संस्कृत में अर्थ है पांच गाय। पंचगव्य की पांच मुख्य सामग्रियों में गोबर, गौमूत्र, दूध, दही और घी है। गाय जितना मनुष्यों से लेती है उससे कहीं अधिक देती है। hindu धर्म में सभी जीवों को पवित्र बताया गया है। मां के बाद गाय का दूध पीने से गाय के साथ मातृत्व का भाव भी जुड़ जाता है, इसलिए गाय के लिए विशेष सम्मान और श्रद्धा है। त्योहारों मेलों में गाय को सजाते हैं, लेकिन जैसे देवताओं की पूजा की जाती है गाय की पूजा नहीं होती। गाय इस पृथ्वी पर जीवन का भी प्रतीक है, पोषक और दाता है। गाय इतनी उदार है कि पानी, घास और अनाज के अलावा कुछ नहीं लेती और मनुष्यों को बदले में कई उपहार देती है। मृत्यु के बाद भी गाय इस दुनिया को चमड़े की बेल्ट, सीटें, कोट और जूते जैसी चीजें देती है। कई मनुष्यों के लिए गौ सेवा अनुग्रह और बहुतायत का प्रतीक है। गाय की सेवा में नम्रता, ग्रहणशीलता और प्रकृति के साथ जुड़ाव के गुण विकसित होते हैं।
महात्मा गांधी ने एक बार कहा था, किसी भी देश की महानता और उसकी नैतिक प्रगति इस बात पर निर्भर करता है कि उस देश में जानवरों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता है। इसलिए गाय की सुरक्षा केवल गाय की सुरक्षा ही नहीं, उन सभी लोगों की सुरक्षा है जो दुनिया में असहाय और कमजोर हैं। इस सौम्य जानवर का सम्मान सभी प्राणियों का सम्मान है। उम्मीद करता हूँ गाय की गरिमा के गुणगान करते हुए इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखे होंगे। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक ज़रूर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।